स्टार्स ब्रेकिंग न्यूज सुनिल शेटी ने कई ऐसे फिल्में की हैं जिनोंने बॉक्स आफिस पर खूप धमाल मचाया सुनिल शेटी ने अपने फिल्मों में अपने शांदर अभेने का नजारा पेश किया बॉलि वोड में आज भी कई बड़े निर्देशक और कई ऐसे हीरोहिरोईन जो सुनिल शेटी के साथ काम करने को तयार हैं बॉलिवुड में अन्ना के नाम से मशूर सुनिल शेटी पूरे चार साल बाद बड़े पर परवाप्सी कर रही हैं खबर है कि सुनिल शेटी और निर्देशक प्रिय दर्शन ने एक बार फिर हाथ मिला लिया है। 10 साल बाद सुनिल एक बार फिर प्रिय दर्शन की फिलम में बड़ा सा रोल करते दिखाई देंगे। आपको बता दें कि निर्देशक प्रिय दर्शन के साथ सुनिल शिट्टी ने हेरा फेरी हलचल दे दनादन जैसी कौलिवड फिलूम में काम किया है जिनों ने बॉक्स आफिस पर खुब धवाल मचाया था रिपोर्ट्स की माने तो सुनिल शिट्टी की इस फिल्म का नाम मरकड दा लाइन ओफ अरेबियन सी यानि अरब सागर का शेर है और इसकी शूर्टिंग भी पिछले हफते शुरू हो चुकी है सुनिल शिट्टी की ये फिल्म हॉलिवड की ट्वाय फिल्म से प्रेरित है हाल ही में इस फिल्म का पहला लुक्स सामने आया है जिसमें सुनिल शिट्टी सौल्मी शिताबदी के स्मुद्री यहदा बने हुए हैं इस फिल्म के लिए सुनिल को तलवार बाजी सीखनी है और कई बड़े बड़े सीन भी फिल्म आने है इस फिल्म में सुनुल शेटी के अलावा प्रबू देवा और सुपरस्टार मोहनलाल भी एहम के दारों में नज़र आने वाले हैं इस फिल्म का बजट लगबग 1.500 क्रोड रुपे बताया जा रहा है जो सुनुल शेटी की करियर की अब तक की सबसे बड़ी फिल्म बताया जा रही है इस फिल्म में दर्शकों को बाहुबली की तरह वी एफ एक्स की कलाकारी देखने को मिलेगी जिसके लिए विदेशी स्टूडियो का सहरा लिया जा रहा है सुत्रों के मताबिक फिल्म की शूटिंग इसी साल अपरेल में पूरी होने की संबावना है लेकिन यह फिल्म दर्शकों तक अगले साल यानी 2020 तक ही पहुँचेगी दोस्तों आपको सुनिल शिट्टी की एक्टिंग और फिल्में कैसी लगती है और आप उनकी फिल्म मरकड के लिए कितने एक्साइटेड हैं कमेंट और लाइक करके हमें जरूर बताएं इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शियर करें बॉलिवुट की लेटेस्ट खबरें देखने के लिए हमारे चैनल स्टार्स ब्रेकिंग न्यूज को अभी सब्सक्राइब कीजिए झाल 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 झाल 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 झाल